Welcome to AV classes for civil services. जैसा कि आप जानते हैं, मेरे YouTube channel AV classes for civil services indian geography नाम की एक सीरीज़ चल रही है, उसी के थ्रू यह आज का नवा लेक्चर होगा। इससे पहले लेक्चर आपने नहीं देखे तो ज़रूर देखें। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हम मतलब, अ, नदियों के बारे में पढ़ रहे थे, भारत की नदियाँ, ठीक है, गंगा नदी सिस्टम और ब्रह्मपुत्र नदी सिस्टम हमने पढ़ लिया। उसी की दिशा में इसके बाद ये सिंधु नदी सिस्टम जो उत्तर भारत से होके बहती हैं, ठीक है, ये सब, अ, हिमालयी नदियाँ हैं, तो इनके बारे में आज पढ़ लेते हैं। उसके बाद दक्षिण भारत की नदियाँ कल देखेंगे, ठीक है। तो आइए चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। जैसे कि हम लोग जानते हैं, सिंधु नदी भारत में इसका ओरिजिन नहीं है और ये पूर्ववर्ती नदी है। पूर्वी न-, पूर्ववर्ती नदी इन्हें क्यों बोलेंगे? क्योंकि ये हिमालय के उत्थान से पहले इनका प्रवाह था। ओके, तो ये हिमालय को काटते हुए बहती है, ठीक है, ये ग-, गहरा है, एक तरह का गाज बनाती है। ओके, ये काटते हुए ये भारत में जम्मू कश्मीर और Ladakh में प्रवेश करते हुए पाकिस्तान में प्रवेश करती है, ठीक है। ये सिंधु नदी है और सिंधु नदी उसके बाद देख लेते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ से झेलम नदी निकलती है, झेलम नदी। जो ये सिंधु नदी है उसका उद्गम स्थान कौन सा है? चीमा युंगडुंग ग्लेशियर। कौन सा है? चीमा युंगडुंग ग्लेशियर, ग्लेशियर, ओके। और इसमें इसको शेरमुख भी बोलते हैं और बोखरचू भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें से कोई भी अगर नाम एग्जाम में आता है तो उसको सही मानेंगे, या तो बोखरचू या तो शेरमुख, ठीक है, बोखरचू, ठीक है ये। उसके बाद यहाँ से निकलती है, इंडिया से ही निकलती है झेलम नदी। जो झेलम नदी बाद में किस में मिलती है? झेलम नदी चिनाब नदी में मिलेगी पहले, ठीक है। झेलम नदी यहाँ से निकलेगी, झेलम नदी, झेलम जम्मू और कश्मीर से। और झेलम नदी का उद्गम क्या है? शेषनाग झील, ओके। उसके बाद यहाँ पे दो नदियों के संगम से कौन सी बनेगी नदी? चेनाब नदी, चंद्रा और भागा। चंद्रा और भागा नदियों के मिलने से चेनाब नदी का निर्माण होगा, चेनाब, ओके, चेनाब नदी। उसके बाद ये आगे बढ़ेगी और ये सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। ये जो, अ, सिंधु नदी है उसकी सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? चेनाब नदी होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ से रावी नदी निकलेगी। रावी नदी का उद्गम क्या है? व्यास। रावी नदी का उद्गम जो है, अ, रोहतांग दर्रे के समीप, ठीक है, रोहतांग दर्रे के समीप से इसका उद्गम है रावी नदी का। उसके बाद यहाँ से निकलेगी तिब्बत के पठार में मानसरोवर झील के पास से ही सतलज नदी, ओके, सतलज नदी। सतलज नदी का उद्गम है राकस ताल, ठीक है। यहाँ पे एक राकस ताल है तिब्बत का पठार जो कि चीन का हिस्सा है, वहाँ से सतलज नदी निकलेगी और ये बाद में होते हुए और बाद में होते हुए ये चिनाब नदी में मिलेगी। चिनाब नदी यहाँ पे चिनाब नदी ही किसमें, सिंधु नदी में मिलेगी। कहाँ पर, मिठानकोट पाकिस्तान में। उसके बाद ये आगे बढ़ते हुए ये कराची में जाएगी, कराची में सबसे बड़ा एक डेल्टा बनाएगी। उसके बाद इस अपना जल किसमें चल कर प्रवाहित कर देगी, अरब सागर में, अरेबियन सी में, ठीक है। और सतलज नदी में ही एक और नदी ब्यास नदी, ठीक है, ब्यास, ब्यास नदी सतलज नदी की एक सहायक नदी है, ठीक है, ब्यास, यहाँ पे ब्यास नदी, और ये ब्यास कुंड से निकलेगी, ठीक है। ब्यास नदी एक भारत की राष्ट्रीय नदी है, एक नेशनल रिवर है। और जबकि ये सतलज नदी और सतलज नदी, चिनाब नदी, झेलम नदी, ये सब इंटरनेशनल रिवर है, ओके, इतना हो गया। उसके बाद ये, उसके बाद देख लेते हैं सिंधु नदी जल समझौता। सिंधु नदी जल समझौता 1960 में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल, श्री जवाहरलाल नेहरू जी और जो पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे तत्कालीन राष्ट्रपति अयूब खान के बीच में एक समझौता हुआ था, सिंधु नदी जल समझौता, ठीक है। इस समझौते के तहत यह प्रावधान किया गया था कि जो पश्चिम की नदियां हैं, पश्चिम की कौन-कौन सी हैं, सिंधु, सिंधु और झेलम, ठीक है, झेलम और चिनाब, सिंधु, झेलम, चिनाब, ये कौन सी हैं, वेस्टर्न रिवर, ओके, पश्चिम की नदियां हैं। इन तीनों नदियों को, नदियों का 80% जो जल होगा, 80% जल पाकिस्तान यूज करेगा, ठीक है, और 20% जल वाटर इंडिया यूज़ करेगा, ठीक है, इंडिया यूज़ करेगा। और पूरब की नदियां कौन-कौन सी हैं, पूरब की नदियां हैं ये ब्यास, ठीक है, ब्यास, रावी और सतलज, ठीक है, सतलज। यहाँ से एक रावी नदी भी निकलेगी, ठीक है, रावी यहाँ पे छूट गई है, रावी भी एक ये चिनाब की ट्रिब्यूटरी होगी, ओके, ये यहाँ से निकलेगी, तो रावी, ये ईस्टर्न रिवर होंगी, ईस्टर्न रिवर, ठीक है, इन्हें बोलेंगे पूरब की नदियाँ। और इन नदियों का 80% जो वाटर है इंडिया यूज़ करेगा, ठीक है, और 20% वाटर पाकिस्तान यूज़ करेगा। इसमें ये प्रावधान हुआ था, ठीक है। और इन देख लेते हैं जो ये रिवर बहेगी तो इसके पश्चिम और पूरब में भी कई छोटी-छोटी नदियां होंगी, ठीक है। जो लेफ्ट हैंड की साइड की नदियां होंगी, मतलब कि इस साइड की नदियां जो होंगी वो सियांग होगी, सिगार होगी, गिलगित होगी, सोहन होगी और जास्कर होगी, ठीक है। इस साइड की नदियां फिर से एक बार देख लेते हैं, सियांग, शिगार और गिलगित, सोन और जास्कर, ठीक है, यहाँ पे जास्कर, ये तीनों, ये चारों पांच नदियां लेफ्ट हैंड साइड की ट्रिब्यूटरी हैं। जो राइट हैंड साइड की ट्रिब्यूटरी है सिंधु नदी की, इंडस रिवर की, तो वो श्योक है, यहाँ पे श्योक होगा। काबुल पाकिस्तान में बहती है और कुर्रम भी पाकिस्तान में बहती है। गोमल और नुब्रा, नुब्रा एक यहाँ पे है, ठीक है, एक नुब्रा घाटी है, वही वही से उसी के पास में एक नुब्रा नदी बहती है, ठीक है। ये राइट हैंड साइड की नदियाँ हैं, ठीक है। इतना हो गया। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो please like and subscribe. Thank you for watching.